हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। आज मैंने बनाई है हरी प्याज वाली कढ़ी, जो बनाना बहुत ही आसान है और खाने बहुत ही टेस्टी है। यहाँ मैंने लिए एक लीटर लस्सी। इस लस्सी में डालेंगे दो बड़े चम्मच बेसन के। अब डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच धनिया। अब इसको रई की मदद से फेंट लेंगे, जिससे कि बेसन के गुठले ना रहें। अब रई को बाहर निकाल देंगे धोकर। यहाँ मैंने लिए एक गुच्छी हरी प्याज, इसको धोकर बारीक बारीक चॉप्ड कर लें। प्याज हमारी कट चुकी है। यहाँ मैंने लिया है हरा लहसुन, इसको भी बारीक बारीक काट लेंगे। अब कढ़ी बनाने के लिए एक बर्तन में डालेंगे तेल। तेल को गर्म कर लें। इसमें डालेंगे दो लाल मिर्च सूखी हुई। अब डालें एक छोटा चम्मच मेथी दाना, इसको भून लें। अब डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा और आधा छोटा चम्मच राई, इसको भी तेल में भून लें। अब डालेंगे बारीक कटे हुए प्याज, वो हरे प्याज। इसका मैंने सफ़ेद वाला हिस्सा लिया है प्याज का, इसको भून लें। अब डालेंगे एक चुटकी हींग, इसको भी मसाले में भून लें। प्याज भुन चुकी है। अब इसमें डालेंगे बेसन का घोल। अब इसको लगातार चलाते रहेंगे जब तक कि घोल हमारा गर्म ना हो जाए। लगातार चलाते रहें, नहीं तो हमारी ये घोल फट जाएगा। अब घोल थोड़ा हमारा गर्म हो चुका है। जैसे जैसे ये गर्म होगा इसका रंग भी चेंज हो जाएगा। अभी हमारा थोड़ा गर्म हो चुका है, देखो इसमें स्टीम भी उठ गई है। अब इसको बॉईल आने तक ढक दें, आधा ढक दें ढक्कन से। अब इसमें कढ़ी में बॉईल आने वाला है। कढ़ी में बॉईल आते ही इसमें डाल देंगे हम कटा हुआ हरा प्याज, सारा कटा हुआ प्याज डाल दें। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर दें कढ़ी को।
अब इसको आधा ढककर इसको पकने दे कढ़ी को, जब तक कि कढ़ी थोड़ी थिक ना हो जाए, गाढ़ी ना हो जाए। अब इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। और कढ़ी हमारी गाढ़ी भी हो चुकी है। अब इसको तीन चार मिनट के लिए पकाएँगे, जिससे कि नमक भी पक जाए कढ़ी के अंदर। अब इसको पकने दें तीन चार मिनट। अब कढ़ी हमारी पक चुकी है। अब ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप भी ज़रूर बनाएँ हरी प्याज वाली कढ़ी।